अरे हम तो सत्ता को लात मार करके विपक्ष में सड़क पर आते रहे हैं। कोई सत्ता को गह करके तो गहने के लिए तो पार्टी का नहीं बनाया। हमने तो बराबर सत्ता के विद्रोह में लड़ाई लड़ी। जहाँ सरकार ही धृतराष्ट्र हो जाए और कोई कुशल संजय नहीं मिले तो वो लड़ाई मैं कोर्ट में लड़ रहा हूँ। सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है कि लगभग पाँच से सात लाख लोगों का जीवन उससे जुड़ा हुआ, उस पानी से, पीने का पानी का संकट है। जैसे इन्होंने नदियों को विधवा बना दिया और जल जीवन हरियाली लिखवा दिया।
कि अरुण जी ने आशुतोष जी को समर्थन कर दिया। हम क्षेत्र में घूमो, लोगों ने कहा कि जब बकवास सोशल मीडिया पे चलवाया जा रहा है, हम सोचे आपसे ही पूछ लेते, ऐसा कोई बात तो नहीं है ना?
मैंने कहा भी कि इतना झूठ क्यों बोलते हो?
<laughs> आप बोले।
हाँ, आठ बार फोन किया, फोन नहीं उठाया। हमने कहा कि इतना झूठ क्यों बोलते हो, ऐसे ही नेता बदनाम है, तुम राजनीति में नए नए आए हो, नेता बदनाम है झूठ बोलने के लिए, वो सर्टिफिकेट उसको पहले से मिला हुआ है, तो तो शुरुआतें किए हो इसी से। कोई किसी के घर पर आएगा और कहेगा कि पैर छुएगा तो हम क्या कहें कि
खुश रहो,
मरा कि जिया जिया, तो स्वाभाविक है।
जी हाँ जी हाँ।
वहाँ पर तो कई लोग थे। और जब हाथी का एक पैर ललटेन पर पड़ गया तब तिलमिलाहट हो गई इन लोगों की। इसलिए किसको जिताने कौन आए हैं ये जानते हैं। दो बार हम ही surendra yadav को हराए हैं।
हम्म।
यदि यहाँ से आरजेडी जीत गया तो जैसे हर्षराज चालीस साल का इतिहास बदल गया पटना में, मॉब लिंचिंग हुआ, ये इन लोगों के दम की बाहर की चीज़ है, ये इसको रोक पाएंगे। यहाँ कितने गरीब परिवार की हत्या हुई है साधारण सी रंगदारी में, ये मैं जानता हूँ, उसकी लड़ाई मैं लड़ता हूँ। और इसीलिए वो माई समीकरण तो लालू जी चलाते रहे, लेकिन वो एम के पक्ष में कभी नहीं रहे। Arun Kumar यहाँ से अकबर इमाम को लड़ाए थे।
घर से दूर रहने पे घर की याद सताती है और जब घर की याद सताती है तो मैं कुछ ना कुछ किचन में आके अपने लिए खाने में ज़रूर बनाती हूँ। बिहार से हूँ तो बिहार का स्वाद भी ज़रूरी है। माँ कहती है स्वाद बिहार का चाहिए तो आईटीसी सनराइज़ का मसाला ही इस्तेमाल करें। इसमें स्वाद बिहार का है और माँ के हाथ का भी।
अब बात करते हैं jehanabad पर। surendra yadav वोट कितने वोट से हारे थे आपको बखूबी याद होगा। कहा जा रहा है क्षेत्र में लोग, एक आध दो लोग जो उनके समर्थक है वो कह रहे हैं कि जितना वोट उनको मिला था उतना वोट तो मिलबे करेगा, बाकी एड ऑन होगा। Arun Kumar surendra yadav को जिताने ही आए हैं, क्या जवाब है इसका?
देखिए, जिस दिन मैं चुनाव मैदान में आया था उस दिन लोग कहते थे कि ये भुटकटवा पार्टी से आए हैं, बसपा का क्या हैसियत है। जब नॉमिनेशन हुआ तो इन लोगों ने कहा कि ये परेशान करेगा, और जब हाथी का एक पैर ललटेन पर पड़ गया तब तिलमिलाहट हो गई इन लोगों की। इसलिए किसको जिताने कौन आए हैं ये जानते हैं। दो बार हम ही surendra yadav को हराए हैं।
हम्म।
इसलिए बहन मायावती का जो आशीर्वाद मुझे मिला है यह परिणाम देगा।
अच्छा, बहन मायावती जी को अप्रोच कैसे की, कैसे टिकट का बात हुआ?
भाई, पूरा देश हमको जानता है कि हम अपने अक्खड़ स्वभाव के हैं।
हम्म।
कई सद-, राज्यसभा सदस्य बसपा के हैं जिनसे व्यक्तिगत मित्रता है। उन लोगों ने कहा कि आप संकट में हैं, हम कि बिल्कुल संकट में हैं, तो आप लड़िएगा बसपा से, हम कि बिल्कुल दौड़ के लड़ेंगे। हम तो उस परंपरा के मानने वाले लोग हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, हम स्वामी सहजानंद सरस्वती के परंपरा के लोग हैं, कर्पूरी ठाकुर के परंपरा के लोग हैं। हम वंचितों की लड़ाई लड़ते हैं, बसपा हमारे लिए आ, कोई दिक्कत नहीं है और इसलिए बसपा को स्वीकार किया। और अब हाथी जो है मस्ती से चल रहा है, इन लोगों का पसीना छूट रहा है। जो व्यवसायी वर्ग के लोग हैं, जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं, ये मानते हैं कि यदि यहाँ से आरजेडी जीत गया तो जैसे हर्षराज 40 साल का इतिहास बदल गया पटना में, मॉब लिंचिंग हुआ, ये इन लोगों के दम की बाहर की चीज़ है, ये इसको रोक पाएंगे। यहाँ कितने गरीब परिवार की हत्या हुई है साधारण सी रंगदारी में, ये मैं जानता हूँ, उसकी लड़ाई मैं लड़ता हूँ। और इसीलिए वो माई समीकरण तो लालू जी चलाते रहे, लेकिन वो एम के पक्ष में कभी नहीं रहे। Arun Kumar यहाँ से अकबर इमाम को लड़ाए थे और एक महीना बीजेपी के प्रचार के बाद हमने जेडीयू से टिकट दिया था अकबर इमाम को।
हम्म।
एक महीना बीजेपी का टिकट लेके लोग घूम रहे थे, तब विड्रॉ करा करके दिया था। इसलिए आ, बगल में बेला से अमजद जी को लड़ाया था। जब जब हमारा ये रहा है तो सोशल इक्विलिब्रियम हम जानते हैं, ये ये आ, सोशल इंजीनियरिंग जानते हैं, हम इंजीनियरिंग नहीं जानते हैं, हम इक्विलिब्रियम जानते हैं। तो इन लोगों ने समाज को खंडित किया है और बर्बाद किया है और एक से एक घृणित कार्य हुए हैं। इसलिए मैं बगावत इसी सवालों पर। अब बहुत लोग कहते हैं बहुत पार्टी छोड़ दिए, पार्टी बनाते हैं, इनका क्या ठिकाना है। अरे हम तो सत्ता को लात मार करके विपक्ष में सड़क पर आते रहे हैं। कोई सत्ता को गह करके तो गहने के लिए तो पार्टी का नहीं बनाया। हमने तो बराबर सत्ता के विद्रोह में लड़ाई लड़ी। इसलिए समाज के सभी वर्ग के लोग, यहाँ जातीय तनाव होता था उसको मैंने समाप्त किया। यहाँ निन्यानवे में कोई सर्टिफिकेट देने नहीं आया था। निन्यानवे में मैं आ, सबसे पहले जो डॉक्टर अंबेडकर कहते थे शिक्षित बनो, संगठित हो, संघर्ष करो, तो उसके लिए शिक्षित बनने के लिए यहाँ नीतीश कुमार और लालू जी के राज का जो हॉस्टल था, छात्रावास, दलित छात्रावास, उस छात्रावास में छत के नीचे छाता लगा के बच्चे बैठते थे। छत के नीचे छाता, डेढ़ करोड़ की लागत से मॉडर्न हॉस्टल बना के दिया था और वहाँ से पचास से अधिक ऑफिसर पैदा हुए। और ये जो खेल चलाया जा रहा था जातीय तनाव का, हिंसा का, वो समाप्त हुआ। बिहार आज, बिहार में आज जहानाबाद एकेडमिक एक्सेलेंस के लिए जाना जाता
अरुण जी, एक झूठ फैलाया गया कि अरुण जी ने आशुतोष जी को समर्थन कर दिया। हम क्षेत्र में घूमो, लोगों ने कहा कि जब बकवास सोशल मीडिया पे चलवाया जा रहा है, हम सोचे आपसे ही पूछ लेते, ऐसा कोई बात तो नहीं है ना? आशुतोष एक प्रत्याशी है जो जहानाबाद से लड़ रहे हैं, आपकी जानकारी के
है। देखिए, ये कोई सवाल ही नहीं है कि मेरे जैसे लोग, अब कोई मेरे घर पर आए, मैंने कहा भी कि इतना झूठ क्यों बोलते हो।
हम्म। <laughs> आप बोले।
हाँ, आठ बार फ़ोन किया, फ़ोन नहीं उठाए। हमने कहा कि इतना झूठ क्यों बोलते हो, ऐसे ही नेता बदनाम है, तुम राजनीति में नए नए आए हो, नेता बदनाम है झूठ बोलने के लिए, वो सर्टिफिकेट उसको पहले से मिला हुआ है, तो तो शुरुआतें किए हो इसी से। कोई किसी के घर पर आएगा और कहेगा कि पैर छुएगा तो हम क्या कहें कि
खुश रहो,
मरा कि जिया, जिया, तो स्वाभाविक है।
जी हाँ, जी हाँ।
वहाँ पर तो कई लोग थे और सबके सामने कहा, क्योंकि मेरा वेवलेंथ और उनका वेवलेंथ मिलता नहीं है।
हम्म।
वेवलेंथ मिलता तो आशीर्वाद शायद दे देते। हमने कहा राजनीति के लिए कोई आशीर्वाद नहीं, जो आप जिस रास्ते से निकले हैं वो रास्ता मुझे पसंद नहीं।
आखिरी सवाल अरुण बाबू, आपका अपना एक वोट बैंक है, आपका अपना एक कार्डर है जहानाबाद के लिहाज से, तो इस, ये सब बात हम समझ गए। अब हमको ये समझा दीजिए पांच गो काम जो जहानाबाद तड़प रहा है जिस काम के लिए, और जो वाकई में डेवलपमेंट का आपका इस बार का मुद्दा है कि ये हो जाए और ये हम करवा के रहेंगे।
जैसे देखिए, कोई करवा करके रहेंगे ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन इतनी बात तय है कि जब मैं जहानाबाद का एमपी बना था तो एक भी नेशनल हाईवे नहीं था। निन्यानवे से फर्स्ट फेज में मैंने चार नेशनल हाईवे का निर्माण करा। मेरे क्षेत्र के हर हिस्से से एक नेशनल हाईवे गुजरता है। और चौदह में जब हुए तो भारत माला प्रोजेक्ट से एक जयनगर को जोड़ने वाला रोड भी जहानाबाद से गुजर रहा है। तो ये सड़क का था। सिंचाई की कई लंबित योजनाएं थी जिसको हमने ज़मीन पर उतारा। एक योजना थी हमीद नगर। हमीद नगर का बराज बन गया है, पैसा लग गया है, लेकिन सरकार रिपोर्ट कर रही है कि हमीद नगर बराज को नहर से नहीं जोड़ा जा रहा है कि जहानाबाद, करपी, किंजर ये सब इलाका सोन का पानी है। तब जहां सरकार ही धृतराष्ट्र हो जाए और कोई कुशल संजय नहीं मिले तो वो लड़ाई मैं कोर्ट में लड़ रहा हूँ। सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है कि लगभग पाँच से सात लाख लोगों का जीवन उससे जुड़ा हुआ, उस पानी से। पीने का पानी का संकट है। जैसे इन्होंने नदियों को विधवा बना दिया और जल जीवन हरियाली लिखवा दिया। जितना जल जीवन हरियाली में लगाए उतना ही पैसा बालू से चुराए होंगे। ऐसा अराजकता। हम लोग चिल्लाते रहे कि आ, गंगा का पानी जो है उसमें फ्लोराइड है, उसमें आर्सेनिक है, बीमारी होता है, और फल्गु के पानी में सल्फर है जो लोगों को स्वस्थ बनाता है।
हम्म।
तो फल्गु में ला करके फ्लोराइड और आर्सेनिक डलवा दिए, बदबू कर रहा है। गया में लोग पहले तीस फीट का ब्लैंकेट होता था नदी में और वो परकोलेशन सिस्टम कंटिन्यू करता था सालों, इसलिए वाटर लेवल खराब नहीं होता था, वाटर टेबल खत्म हो गया।
हम्म।
जल जीवन हरियाली सब जगह दीवार पर लिखवा रहे हैं और स्वाभाविक तौर से जल की हालत बहुत ही गंभीर है। मैं क्षेत्र में घूम रहा हूँ तो एक नब्बे साल की बूढ़ी दादी ने कहा कि जीवन में ऐसा संकट नहीं देखा था। एक एक ये अतरी का है, गंगटी टोला मुसहर टोली।
हम्म।
मैंने कहा देखता हूँ, मैं कोई उपाय करता हूँ, मैं कोई उपाय करता हूँ। और आ, मैं बिल्कुल विचलित हो गया। तो ऐसा जल जीवन हरियाली है कि पेड़ पौधा तो चलिए गया, बालू के जाने से कई तरह के अराजकता पैदा हुई। इसलिए कोई future of the coming generation नहीं देख रहा है। शिक्षा का ऐसा नाश किया है कि के पाठक जब जेडीयू के लोगों को पकड़ रहे थे दारू में तो उनको छुट्टी पर भेज दिया गया। अब मास्टर को उठकी बैठकी करा रहे हैं तो बड़ा आनंद आ रहा है। शिक्षा बराबर त्वरित विकास का सम्मान का विषय है। शिक्षक को जितना सम्मान दीजिएगा उसके अंदर शिक्षकत्व धारण करने की जिज्ञासा उतनी बढ़ेगी। इसलिए शिक्षकों का शिक्षक बहाली के लिए पिटाई, शिक्षक काम करने के लिए पिटाई, शिक्षक का अपमान, ये सारा कुछ चलता रहा है। तो ये कठिन दौर से बिहार इनके नेतृत्व में गुजरा है। मैं बोलता रहा हूँ, इसलिए इस आफत को झेलता रहा हूँ।
चलिए खत्म कर रहे हैं। तबीयत तो ठीक है ना? छाती भी चढ़ने लायक पूरा जोश है ना?
अब छाती पर हाथी चढ़ेगा, हम क्या लेंगे?
<laughs> चलिए बाकी फैसला आपके हाथों में है। नेताओं का काम दावा करना है, हमारा काम आपको दिखाना है। मेरा नाम prashantrai है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।